ये कहानी है ऐसे दो प्यार करने वालों की जो दोनों अपने दिल की बात एक दूसरे को बताने से पहले ही एक दूसरे से बिछड़ जाते हैं और फिर जब बहुत साल बाद दोनों एक दूसरे से मिलते हैं तब नए तरह से अपने प्यार की शुरुआत करते हैं। कहानी की शुरुआत में ही हम पार्क डोंग हा नाम के एक आदमी को देखते हैं जो कि पहली बार साउथ कोरिया से चाइना आता है। पार्क एक आर्किटेक्ट है और वह अपने कंपनी के एक काम से चाइना आया था और एयरपोर्ट में उसे एक आदमी रिसीव करने आता है। पार्क पहली बार चाइना आया था, इसीलिए वो आदमी उसे चाइना के बारे में सब कुछ समझाता है और उसी पर ही पार्क की सारी जिम्मेदारियां थी। वो आदमी भी कोरिया से ही था और वो भी काम के सिलसिले में ही चाइना रहता है। उनका काम शुरू होने में अभी भी वक्त था, इसलिए वो आदमी पार्क को घुमाने के लिए लेकर जाता है। पार्क एक बुक स्टोर में जाता है और जहाँ पर वो एक पोइट्री की बुक देखता है और उसे खरीद लेता है। इसके बाद पार्क जब एक जगह पर घूम रहा था तब वो एक जानी पहचानी सी आवाज़ सुनता है और वो देखता है कि ये आवाज़ उसी की एक पुरानी दोस्त मे की है और मे इस एरिया में एक टूरिस्ट गाइड का काम करती है। दरअसल पार्क और मे यूएस में अपनी पढ़ाई के दौरान मिले थे और वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे और उसके बाद वो दोनों अपने अपने देश वापस चले आते हैं और फिर उन दोनों में कोई भी कांटेक्ट नहीं रहता है। और इतने सालों बाद मे और पार्क दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत खुश होते हैं। उसके बाद पार्क मे को कहता है कि उन दोनों को मिलना चाहिए और वो उसे डिनर के लिए पूछता है, लेकिन मे कहती है कि आज रात उसका कोई दूसरा प्लान है, लेकिन वो लोग डिनर के बाद मिल सकते हैं। उसके बाद जब रात को वो दोनों एक दूसरे से मिलते हैं तो पार्क मे को देखकर काफी खुश होता है और वो बस उसे ही देखता रहता है। फिर मे पार्क को कहती है कि वो इतनी चुपचाप क्यों है और मे पार्क को कहती है कि वो हमेशा ऐसे ही ऐसे ही चुपचाप ही रहता था, लेकिन पार्क कहता है कि नहीं, वो हमेशा बात किया करता था और पार्क हमेशा मे को मुस्कुराया करता था और वह अभी भी ऐसा ही कुछ करता है जिससे मे मुस्कुराती है। उसके बाद पार्क और मे दोनों अपने अपने पिछले जिंदगी के बारे में बात करते हैं। पार्क मे से पूछता है कि वो चाइना वापस कब आई है, तो मे कहती है कि पार्क के जाने के एक साल बाद ही वो भी यहाँ पर वापस आ गई है। और पार्क कहता है कि उसने जाने से पहले मे को एक बाईसाइकिल गिफ्ट किया था और मे कहती है कि उसने वो बाईसाइकिल बेच दिया है और ये बात सुनकर पार्क को बहुत बुरा लगता है। वो कहता है कि उसने वो उसे गिफ्ट किया था, वो उसे कैसे बेच सकती है। तो मैं बोलती है कि उन दोनों के बीच कोई रिलेशनशिप नहीं था कि वो उसके गिफ्ट को संभाल कर रखे।
उसके बाद पार्क मे को कहता है कि उसे लगा था कि वो किसी दूसरे लड़के को डेट कर रही है, लेकिन मैं कहती है कि वो उसे डेट नहीं कर रही थी। यहाँ पर मैं ऐसा प्रिटेंड करती है कि उसे पार्क और अपने फ्रेंडशिप के बारे में कुछ भी याद नहीं है, लेकिन पार्क उसे ये समझाने की कोशिश करता है कि वो दोनों कितने अच्छे दोस्त हुआ करते थे। उसके बाद पार्क उन लोगों के बीच हुए कुछ मोमेंट्स के बारे में बताता है जिससे कि उसे याद आए, लेकिन मैं पार्क को कहती है कि उसे कुछ याद ही नहीं आ रहा है। इसके बाद वो दोनों होटल के पास आ जाता है और पार्क में से कहता है कि अगर वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे तो उन लोगों की कोई फोटो भी जरूर होगी और वो उसे वो फोटो दिखाकर ये साबित कर देगा। उसके बाद पार्क अपने एक फ्रेंड को कॉल करता है और उसे कहता है कि उसका और मे का कोई फोटो जरूर होगा और वो अपने उस फ्रेंड को ऐसा ही एक फोटो ढूंढकर उसे भेजने के लिए कहता है। इसके बाद पार्क अपने काम की जगह पर जाता है। दरअसल पिछले साल चाइना में एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक हुआ था जिसके वजह से बहुत सारा नुकसान भी हुआ था। ऐसे ही एक बिल्डिंग भी टूट गई थी और इसी साइट पर दोबारा से बिल्डिंग बनाने के लिए ही पार्क अपनी कंपनी की तरफ से यहाँ पर आया था। उसके बाद हम मे को उसके काम की जगह पर देखते हैं और मे ऑफिस के बाहर एक बाईसाइकिल को पार्क हुआ देखती है और उसे काफी अच्छा लगता है। इसके बाद मे जाकर अपने बॉस से बात करती है। मे जो जॉब कर रही थी वो एक टेम्पोररी जॉब था और अब इस जॉब का वक्त भी खत्म होने को आया है, लेकिन मे का बॉस उसे कहते हैं कि उसमें बहुत पोटेंशियल है और वो आगे जाकर बहुत अच्छा काम कर सकती है और मैं चुपचाप बैठी रहती है। इसके बाद मे की बॉस उसे कहते हैं कि उसने अपने अंदर जितने भी सारे दुख दर्द छिपा कर रखे हैं और उसे ये सब कुछ बाहर लाना ही पड़ेगा, वरना वो कभी भी खुश नहीं रह पाएगी। उसके बाद पार्क मे को कॉल करता है और उसे डिनर के लिए इनवाइट करता है। उसके बाद मे और पार्क दोनों एक चाइनीज रेस्टोरेंट में जाते हैं और वहाँ पर पार्क मे को पिछले साल हुए अर्थक्वेक के बारे में बताता है और उसे पूछता है इससे उसे कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा था, तो मैं कहती है कि नहीं, वो ठीक थी। लेकिन इसके बाद ही मैं थोड़ा परेशान हो जाती है और इस अर्थक्वेक के बात को टालने के लिए वो पार्क से दूसरी बातें शुरू करती है। वो कहती है पहले भी वो लोग जब डिनर के लिए जाते थे तब पार्क से किमची ऑर्डर किया करता था और इससे एक अजीब स्मेल आती थी और पार्क मजाक मजाक में मे से कहता है कि अगर मे को किमची पसंद होता तो वो दोनों एक अच्छे कपल बन सकते थे। और मैं कहती है कि अगर पार्क को चाइनीज खाना पसंद होता तो अब तक उन दोनों की शादी हो जाती। और इसके बाद पार्क कहता है कि उसे याद नहीं कि उसे चाइनीज बहुत पसंद है। उसके बाद मैं एक चाइनीज डिश ऑर्डर करती है जो कि पिग के इंटेस्टाइन से बना हुआ है। पार्क ने पहले से ही ये डिसाइड किया था कि वो ये डिश कभी नहीं खाएगा, इसीलिए इस डिश को देखकर वो थोड़ा घबरा जाता है। लेकिन मे कहती है कि उसे ये डिश काफी पसंद है और अगर पार्क ये डिश खाएगा तो उसे काफी अच्छा लगेगा और मजबूरन पार्क को वो डिश खाना पड़ता है। अपना डिनर खत्म करने के बाद वो दोनों वॉक के लिए जाते हैं और वहाँ पर ही पास में एक डांस प्रोग्राम चल रहा था और वो दोनों डांस भी करते हैं। उसके बाद अचानक बारिश शुरू हो जाती है। ये स्प्रिंग सीजन चल रहा था और स्प्रिंग सीजन की बारिश बहुत ही खूबसूरत होती है और मे भी बहुत खुश हो जाती है। उसके बाद मे पार्क से कहती है कि वो पोएम्स लिखा करता था, उसने अपने राइटिंग का काम क्यों छोड़ दिया। उसके बाद पार्क कहता है कि उसने ये जॉब कुछ दिन करने के लिए लिया था, लेकिन इसके बाद एक के बाद एक उसे प्रमोशंस मिलने लगे और वो इस जॉब के बाहर नहीं जा पाया और वो अपना राइटिंग भी कंटिन्यू नहीं कर पाया। उसके बाद मे पार्क से पूछती है कि उसने जाने से पहले उसे एक लेटर लिखा था, लेकिन पार्क ने उस लेटर का कोई भी जवाब नहीं दिया। लेकिन पार्क कहता है कि उसने उस लेटर के जवाब के बदले बहुत सारे लेटर लिखे थे, लेकिन कभी भी वो मे को वो लेटर नहीं भेज पाया और इसके बाद वो एक दूसरे रिलेशनशिप में इन्वॉल्व हो गया था, इसीलिए उसने मे के लेटर का कोई जवाब नहीं दे पाया। और फिर पार्क मे से ये कन्फेस करता है कि उसने जब से उसे पहली बार देखा था तब से ही उससे प्यार करता है और ये पूछता है कि अब ये बात जानकर उन दोनों के रिश्ते में कोई बदलाव आ सकता है। और मे भी इनडायरेक्टली पार्क को ये कहती है कि वो भी उससे प्यार करती थी। उसके बाद रात को वो दोनों ही एक दूसरे के बारे में बहुत सोचते हैं। उसके बाद पार्क का वो फ्रेंड उसे उन लोगों की एक फोटो भेजता है जिसमें पार्क और मे भी थे और पार्क ये फोटो मे को भेजता है और ये फोटो देखकर मे बहुत खुश हो जाती है। इसके बाद पार्क कोरिया वापस जाने वाला था। दूसरी तरफ मे अपने काम से छुट्टी लेकर पार्क से मिलने के लिए एयरपोर्ट आती है और पार्क मे से कहता है कि फ्लाइट के लिए अभी भी थोड़ा वक्त है तो वो लोग कॉफी पीने जा सकते हैं। मे पार्क को एक बुक गिफ्ट करती है और ये वही बुक होती है जो पार्क ने भी पहले दिन खरीदा था। उसके बाद पार्क मे से पूछता है कि उसने उन दोनों के फ्रेंडशिप को लेकर उसे झूठ क्यों कहा था। उसके बाद मे पार्क से कहती है कि एक साल पहले उसने बाईसाइकिल चलाने की कोशिश किया था लेकिन वो नहीं चला पाई और मे थोड़ा उदास हो जाती है। इसके बाद पार्क मे से कहता है कि वो उसे बाईसाइकिल चलाना सिखा सकता है, लेकिन मे इसके लिए मना कर देती है। इसके बाद वो लोग वापस एयरपोर्ट आते हैं और अब पार्क का जाने का भी वक्त हो गया था, लेकिन वो मे को छोड़कर नहीं जा पाता है और वो मे से कहता है कि वो कुछ दिन यहाँ पर रुकना चाहेगा। दरअसल मे भी यही चाहती थी और फिर वो दोनों एयरपोर्ट से निकल जाते हैं।
और फिर होटल में जाते हैं। लेकिन फिर मैं पार्क से कहती है कि वो दोनों बाहर कहीं घूमने जा सकते हैं और मैं पार्क को बहुत सारी जगहें घुमाती है। उसके बाद रात को वो दोनों डिनर के लिए जाते हैं और वहाँ पर पार्क अपने उसी कलीग से मिलते हैं जो कि यहाँ पर आने के बाद उसके साथ था और वो भी उन लोगों के साथ आकर थोड़ी देर बैठते हैं। उसके बाद मैं कुछ देर के लिए बाहर जाती है और पार्क भी उसके पीछे पीछे आता है और वो उसके बहुत करीब आ जाता है। लेकिन मैं पार्क को ये बताती है कि वो शादीशुदा है और ये बात सुनकर पार्क बहुत हैरान हो जाता है और मैं जल्दी जल्दी वहाँ से निकल जाती है। लेकिन वो टेबल में अपना पर्स भूल गई थी, इसलिए पार्क वो पर्स लेकर चला आता है और उस पर्स में वो मे की हस्बैंड की फोटो भी देखता है। पार्क को इस बात से काफी दुख पहुंचता है और वो रात को बहुत ड्रिंक करता है। अगले दिन सुबह वो मे को कॉल करता है और उसका पर्स लौटाने के लिए उसे मिलने बुलाता है। उसके बाद अगले दिन में पार्क से मिलने के लिए आती है और पार्क का भी जाने का वक्त हो गया था और मैं उसे कहती है कि वो उसे एयरपोर्ट छोड़कर आ सकती है। उसके बाद कार चलाते वक्त मैं पार्क से पूछती है कि वो यहाँ पर फिर कब आएगा, तो पार्क कहता है कि वो चाइना वापस कभी नहीं आएगा। और ये बात सुनकर मैं थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो जाती है और जिसके वजह से कार की एक्सीडेंट होते होते बच जाती है और इस बात से मैं काफी डर जाती है और बेहोश हो जाती है। इसके बाद पार्क मे को हॉस्पिटल में एडमिट करता है और फिर मे की एक कलीग उससे मिलने के लिए आता है और पार्क मे के उस कलीग से उसके हस्बैंड के बारे में पूछता है। तो वो आदमी पार्क से कहता है कि पिछले साल जो अर्थक्वेक हुआ था उसी में मे के हस्बैंड की मौत हो गई थी और ये बात जानकर पार्क को काफी दुख होता है। और फिर जब मे को होश आता है तो वो उससे इस बारे में बात करता है, लेकिन मे उससे कहती है कि उसके फ्लाइट का वक्त हो गया है और अब उसे जाना चाहिए और उसके बाद पार्क वहाँ से चला जाता है। दरअसल अपने हस्बैंड की मौत के बाद मे काफी टूट गई थी और उसने अपने हस्बैंड को भुलाने की बहुत कोशिश किया, लेकिन वो उसके यादों से बाहर ही नहीं निकल पाती है। उसके बाद पार्क मे को उसके लिखे हुए लेटर का जवाब देता है और लेटर भेजने में इतनी देर होने की वजह से वो मे से माफ़ी भी मांगता है और इस लेटर को देखकर मे काफ़ी खुश होती है और इस लेटर के साथ पार्क मे के लिए एक साइकिल भी भेजता है और उसके बाद मे उस बाईसाइकिल को चलाने का फैसला लेती है और थोड़ा कोशिश करने के बाद वो बाईसाइकिल चलाना सीख जाती है और वो काफ़ी खुश होती है। दरअसल मैंने कैफ़े में एक बार पार्क से बाईसाइकिल चलाने के बारे में जो बात किया था वो बाईसाइकिल के आड़ में अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन करने के बारे में कह रही थी, लेकिन तब वो अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन नहीं कर पाई थी। लेकिन अब मैं बाईसाइकिल चला सकती है और इसी के ज़रिए हमें ये दिखाया गया है कि अब उसने अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन कर लिया है और अब वो अपनी ज़िंदगी में वाकई में खुश हो सकती है। उसके बाद में पार्क से कांटेक्ट करती है और आखिर में हम देखते हैं कि पार्क फिर से मे से मिलने के लिए आया है। स्प्रिंग सीजन में रेन जितना खूबसूरत होता है, मे और पार्क का रिश्ता भी उतनी ही खूबसूरत होने वाली है। और यहीं पर ही ये कहानी ख़त्म होती है।